Hi everyone, wish you a very happy Sunday और आज मैं आपसे बात करने वाला भोती छोटी हो सडीक Acceptance Acceptance की जब हम बात करते हैं कि हम किसी चीज़ को accept करना, grant करना तो कई बार हमारी लाइफ में जो कहते हैं कि काफी चीज़े होती रहती हैं और हम maximum time acceptance के और चल जाते हैं Acceptance is receive करना, हम उसको receive करते हैं अपनी involved चाहे हो अचीचीज हो, चाहे हो बुरी चीज़ हो अचीचीज से हम खुश होते हैं या बुरी चीज से हम ग्याएँ हो जाते हैं और हम दुखी क्यों होते हैं कि हम उसको accept कर लेते इसका एक चोटा सा example है कि मा लीजे मैंने आपके बारे में कुछ बुरा बला का या आपने मुझे कुछ बुरा बला का और उसको लेके मैंने दिल पे ले लिया, accept कर लिया, means दिल पे ले लिया, सोच लिया, सोचने लगा, उसके बारे में बात करने लगा, it means I have accepted that, अगर आपना उसको accept कर लिया, my dear friend, then you will be in pain. You need to decide what you need to accept, what you need not to accept. आपको decide करना है कि आपको क्या लेना है, क्या नहीं लेना है. Positive है, तो accept जरूर कीजिए. Negative है, तो छोड़ दीजिए और अपनी life को आगे बढ़ाईए. अपने time को बढ़ाईए, अपनी speed को बढ़ाईए. Acceptance, negativity के तरफ में मच चाहिए. Thank you very much, listening to me and joining chain of life.